हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का संघर्ष IAS के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि मैंने हिस्ट्री, प्राचीन हिस्ट्री का स्टोन एज ख़त्म किया। स्टोन एज में हमने पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल और ताम्र पाषाण काल के बारे में देखा। यदि आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे होंगे, आप प्लेलिस्ट में जाइए, प्राचीन हिस्ट्री के सारे वीडियो देखिए। यदि आप वीडियो अच्छे से देखते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाले वीडियो देखते हैं, सॉल्व करते हैं, तो स्टोन एज से यदि कहीं से क्वेश्चन आता है किसी भी एग्जाम में, स्टेट PCS के किसी भी एग्जाम में या अन्य कोई भी एग्जाम हो, तो इस वीडियो से बाहर नहीं जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग वीडियो को देखे होंगे या देख रहे होंगे। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, जिससे कि हमें मोटिवेट होते हैं। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है और यदि आप वीडियो देखें, हमारी कोशिश है, हमारी टीम की है कि जिससे कि आपके फ़ायदे हो। किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आए, और आते हैं तो आप गलत करके नहीं आए, ये सब हमारे कोशिश है। तो उसी कड़ी को आगे लेते हुए प्राचीन हिस्ट्री के आज हम इंडस सिविलाइजेशन के बारे में, Harappa sabhyta, हड़प्पा संस्कृति के बारे में बात करेंगे कि हड़प्पा संस्कृति कैसे स्टार्ट हुई, किस तरह के उसका था। पहले जब तक हड़प्पा संस्कृति की उदय नहीं हुआ था, उद्भव नहीं हुआ था, उससे पहले उस समय जब तक इसकी उद्भव नहीं हुई हड़प्पा संस्कृत की, तो हमारा इतिहास वैदिक संस्कृत, आर्य जब आए थे भारत में, वैदिक सभ्यता से ही स्टार्ट माना जाता था। जब Harappa sabhyta की खोज हुई, हड़प्पा संस्कृति की खोज हुई, इंडस सिविलाइजेशन का उद्भव हुआ, विकास हुआ, मतलब खोज हुई, तो हमारे प्राचीन हिस्ट्री में, भारत के प्राचीन हिस्ट्री में अचानक एक बदलाव देखने को मिला। जो वैदिक संस्कृति थी और उसके और पीछे ले जाया गया, जो बताया गया कि ये संस्कृति आज से करीब 2500-3000 पहले उद्भव हुआ था। ठीक है, ये डेटा एग्जैक्ट नहीं है, अन्य अन्य किताबों में, हर किताबों में अलग अलग तरीके हैं कार्बन डेटिंग के, हम बताएंगे। और अन्य जो वैज्ञानिक हैं, जो इतिहासकार थे, जो विद्वान थे, उन विद्वानों का क्या मत है और क्या कालक्रम था, इन सब पे हम बात करेंगे। ठीक है, तो बात करते हैं कि हड़प्पा संस्कृति कैसे पता चला।
हड़प्पा संस्कृति में पढ़ने से पहले हम क्या क्या पढ़ेंगे हड़प्पा संस्कृति में, उन सब पे बात करते हैं। तो हड़प्पा संस्कृति और प्रथम नगरीकरण आप देख रहे पा रहे होंगे, स्पष्ट दिख रहा होगा बोर्ड पर, यदि नहीं दिख रहा होगा, कम दिख रहा होगा तो मैं स्पष्ट शब्दों में आपको बोलते हुए बताते हुए चलेंगे, जिससे कि आप अपनी पेन और कॉपी निकालिए, पेन पेपर निकालिए, नोट डाउन करते हुए चलिए, ठीक है। घर बैठे हुए हैं और सारी चीज़ें मज़ा लीजिए, अच्छे से पढ़ाया जा रहा है जिससे आपका सिलेक्शन श्योर हो जाए, ठीक है। ज़्यादा मज़ा लीजिए तभी मज़ा आता है, नहीं तो सिलेक्शन नहीं होता है। देखिए, हम बात करेंगे हड़प्पा सभ्यता में, कई वीडियो में आएगा, कई पार्ट में आएगा, तो हर पार्ट के बारे में देखेंगे। पहला पार्ट भूमिका, नामकरण इसके कैसे हुआ, कालक्रम और विस्तार के बारे में देखेंगे। दूसरा उत्पत्ति और महत्वपूर्ण स्थल के बारे में देखेंगे, उनकी विशेषताएं क्या थी, इन सब के देखेंगे। तीसरे पार्ट में हम देखेंगे सामाजिक और सांस्कृतिक, आर्थिक उनकी और राजनीतिक क्या थी। चौथे पार्ट में हम देखेंगे पतन के कारण, इन सब में देखेंगे, विस्तार से देखेंगे। और यहाँ से चाहे प्रीलिम्स क्वेश्चन हो या मेंस के क्वेश्चन हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी हम टैकल करेंगे। और मेंस आंसर राइटिंग यदि आप लोगों को अच्छे से करना है तो मेरे प्लेटफॉर्म पे जुड़ सकते हैं, संघर्ष IAS के एप्लीकेशन और वेबसाइट से, जहाँ पे हर एक प्रकार की सारी चीज़ें उपलब्ध है। वहाँ पे आपको काफ़ी सारे फ्री में कोर्सेज लॉन्च है और बहुत सारे मटेरियल उपलब्ध है, पुरानी NCERT हो या नई NCERT हो, 6 select all, Hindi English दोनों मीडियम में। और साथ में आपको मिलेगा वहाँ पे इग्नू के सारे मटेरियल जो आपके लिए ज़रूरत है, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर साथ में आपको प्रीवियस ईयर पेपर के साथ सिलेबस आदि सारी चीज़ें वहाँ उपलब्ध है। मैप के भी PDF पड़े हुए हैं, ठीक है। तो हम इन सब के आज हम बात कर रहे हैं भूमिका के, कैसे इसकी शुरुआत हुई हड़प्पा सभ्यता का। तो हड़प्पा सभ्यता की शुरुआत जो होती है, ये एक समय था जब अंग्रेज थे, 1853 में आपको पता है कि लॉर्ड डलहौजी का काल था। लॉर्ड डलहौजी बंदा बहुत थोड़े से कहा जाता है कि वो औद्योगिक चीज़ें थोड़ी सी भारत में कुछ चीज़ें लाया था, जैसे रेलवे को माना जाता वही उसी की देन है, डाक तार, आज व्यवस्थाएं काफ़ी सारी व्यवस्थाएं उसने करने की कोशिश किया लॉर्ड डलहौजी। लेकिन उसकी कुछ नीतियाँ जैसे हड़प नीति, तो वो सब थोड़ी सी हम मॉडर्न हिस्ट्री में बात करेंगे। एक्चुअली मैं यहाँ पे एशियन को मॉडर्न से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी हम हर एक चीज़ को मॉडर्न को और एशियंट मिडवल को तीनों तरीके से जब हम कनेक्ट करेंगे, जैसे जैसे एशियंट खत्म हो जाए मिडवल मॉडर्न, जब मॉडर्न की हम बात करेंगे तो एशियन मिडवल तीनों को एक दूसरे से कंपेयर करते हुए तुलनात्मक अध्ययन करेंगे। एक्चुअली अभी आप मॉडर्न मिडवल नहीं पढ़े हैं, इसलिए कंपेयर करना कहीं ना कहीं आपके लिए कठिन होगा और हो सकता है बोर लगे, तो इसलिए हम अभी नहीं कंपेयर कर रहे हैं। लेकिन मॉडर्न में जब पढ़ाएंगे तो एशियन मिडवल को कनेक्ट करेंगे, इनकी आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक चीज़ें किस तरह की थी, किस तरह की इनकी प्रशासनिक व्यवस्थाएं थी, इन सब पे बात करेंगे। क्योंकि तुलनात्मक अध्ययन आपको यदि अच्छे से कर लेते हैं, यदि आपका हर डायमेंशन क्लियर हो जाता है, तो ये मान के चलिए यूपीएससी के किसी भी हिस्ट्री से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, आपका ऐसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेता है कि वो मौर्य समाज की राजनीतिक व्यवस्था है, आर्थिक व्यवस्था है, सामाजिक व्यवस्था है का मूल्यांकन कीजिए, या मौर्य साम्राज्य और जो मुगल काल की जो राजनीतिक और सामाजिक प्रशासनिक व्यवस्था है किस तरह से भिन्न थी, तुलनात्मक अध्ययन कीजिए, ऐसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछता है। उन सब पे हम चर्चा करेंगे। बेहतर पहले तो आपको एक बेस क्लियर हो जाए, सारे डायमेंशन क्लियर हो जाए, फिर हम तुलनात्मक अध्ययन करेंगे। ओके, तो भूमिका में हम देखते हैं, इसका नामकरण देखते हैं। इसके Harappa sabhyta के नाम से जाना जाता है, sindhu ghati sabhyata के नाम से जाना, सरस्वती सभ्यता के नाम से, प्रथम नगरीकरण सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से, कई सभ्यताओं के नाम से जाना जाता है। ऐसा क्यों? Harappa sabhyta किस लिए नाम से जाना जाता था? क्योंकि सबसे पहले जो स्थल प्राप्त हुई हड़प्पा, एक रेल, जब रेल की पटरियां बिछाई जा रही थी लाहौर से कराची के बीच में, तो वहां पे हड़प्पा नामक स्थान पे कुछ पकी हुई ईंट का वहां पे पता चला। उस ईंट से व्यापक पैमाने के जो काफी ज्यादा मात्रा में ईंट था, उस ईंट का यूज कर लिया गया रेल के पटरियों में। ठीक है, उस दौरान भारत की जो सभ्यता, इंडस सिविलाइजेशन की सभ्यता या हड़प्पा की सभ्यता थी, बहुत ज़्यादा किसी ने उस पर आकर्षित तो किए कुछ लोगों ने, जो हम बात करेंगे चार्ल्स मेसन हड़प्पा टीले की तरफ ध्यान आकर्षित किया था 1826 में। उस दौरान किसी ने बहुत ज़्यादा फोकस नहीं किया कि इस सभ्यता का फिर से पुनरुद्धार हो या इसको जानने की कोशिश नहीं किया। ठीक है, इसके बाद 1853 में, 53-56 में कनिंघम महोदय साहब, चार्ल्स मेसन ने हड़प्पा टीले की तरफ आकर्षित किया था, लेकिन उस दौरान किसी ने नहीं जोर दिया। फिर 1853-56 में जब पटरी रेल लाइन लाहौर से कराची के बीच बिछाई जा रही थी, जॉन बंटन और विलियम बंटन नामक दो व्यक्ति थे, वो कनिंघम के नेतृत्व में काम चल रहा था। तो उस दौरान इस चीज़ों को फिर से उजागर हुआ कि हाँ यार, यहाँ पे कोई ऐसी सभ्यता या कोई ऐसा समाज विकसित था जो बरसों पहले दब चुका है। इस यहाँ से जो पक्की हुई ईंट के इमारतें मिल रही हैं, फिर भी ज़्यादा लोग कोशिश नहीं किए इसे फिर से वहाँ की ईंटों का यूज कर लिया, वही ईंट रेल पटरी बनाई जा रही थी, वो ईंट का प्रयोग किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट बात आता है कि 1921 में एडी जॉन मार्शल के नेतृत्व में दयाराम साहनी हड़प्पा की खोज किए थे। ठीक है, तो हम बात कर रहे थे Harappa sabhyta. हड़प्पा पहला स्थल प्राप्त होने के कारण से Harappa sabhyta नाम मिले। sindhu ghati sabhyata नाम इसलिए पड़ा गया क्योंकि इंडस सिविलाइजेशन के मैक्सिमम जो इसके साइट्स, जो स्थल प्राप्त हुए हैं, इसलिए इसका नाम sindhu ghati sabhyata पड़ा। इसके सिंधु घाटी के सहायक नदियाँ थी और सिंधु घाटी के आसपास जितनी भी सभ्यताएं व्याप्त थी, जिसके स्थल प्राप्त हुए, बड़े बड़े स्थल प्राप्त हुए हैं, जिनका क्षेत्र काफ़ी बड़ा था, तो इसलिए इसका sindhu ghati sabhyata. सरस्वती सभ्यता ये कहा जाता है कि क्योंकि भारत में सरस्वती नदियाँ थी जो कि आपके घग्गर आसपास, ये राजस्थान के आसपास यहाँ पे एक ज़्यादा मात्रा में स्थल प्राप्त हुए, तो इसलिए कहा जाता है कि इसे सरस्वती सभ्यता के नाम से भी लोग जानते हैं, सरस्वती संस्कृति या सरस्वती सभ्यता के नाम से, क्योंकि यहाँ पे माना जाता है गांव से धीरे धीरे एक बड़े नगर का विकास हुआ था। ठीक है, और नगर जो थे वो सुसंगठित और सुव्यवस्थित तरीके से काफ़ी ज़्यादा व्यापक पैमाने पर बनाया गया था नगर, इसलिए ये प्रथम नगरीकरण हो के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इससे पहले हमने देखा स्टोन एज में कहीं नगर का विकास नहीं हुआ था। गांव का, समाज का विकास हुआ, राजनीतिक व्यवस्था का विकास हुआ। तो उस दौरान हम इसको देखते मानते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले नगर का विकास हुआ। हम नगर किस तरह के बने थे, किस तरह की यहाँ की नालियाँ बनी थी, किस तरह के इंडस सिविलाइजेशन में हम देखेंगे यहाँ का स्नानागार थे या अन्न भंडार थे, जितने भी थे, मृदभांड थे, किस तरह के लोग रहते थे, सब एक एक स्थल के बारे में, उनकी विशेषताएं के बारे में, फिर उसी विशेषताओं को लेते हुए हम उसकी राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, वहाँ की जो कलाएं थी, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। Okay, are you getting? Next बात करते हैं कि कांस्ययुगीन सभ्यता क्यों कहलाती है। कांस्ययुगीन सभ्यता इसलिए कहा जाती है क्योंकि हमने बताया था कि सबसे पहले धातु, किसी धातु का प्रचलन हुआ, किसी धातु से लोग परिचित हुए मानव समाज, तो वो था तांबा। कौन सा? तांबा। तांबा बोले तो ताम्र, कापर। कापर से मिलाकर टीन, कापर और टीन का मिश्रण से बनता है कांसा, ब्रांज बनता है। और ब्रांज थोड़े से क्या होते हैं, ठोस होते हैं, कठोर होते हैं, और जो कापर होता है लचीला होता है, जल्दी टूट जाते हैं। तो इससे जो उपकरण बनाए जाते थे ब्रांज से, काफी मजबूत बनाए जाते थे। ये कहा जा सकता है कि ब्रॉन्ज बनने के कारण से ब्रॉन्ज की जो औद्योगिकीकृत थी, जो एक प्रकार का इंडस्ट्रियलाइजेशन बना, उस हिसाब से उपकरण ज़्यादा मात्रा में कठोर उपकरण बनने के कारण से कहीं ना कहीं कृषि का विकास हुआ। फिर वहाँ की जो इमारतें थी, दुर्गीकृत जो बनाई गई थी, इन सब का विकास होना स्टार्ट हुआ। तो इसी कारण से इसे कांस्य युगीन भी सभ्यता कहा जाता है। ठीक है, इंडस्ट्रियलाइजेशन ये सारे नामों से जाना जाता है। इसके बारे में हमने इतने आपको बता दिया किस किस नाम से जाना जाता है। हम इसके अन्य सारे पक्ष देखेंगे किस तरह की इनकी समाज थी, सारे एक एक करके। इसके बाद हम इनमें बात कर हड़प्पा संस्कृति की जो नामकरण है, इसकी काल का जो एक विवाद है, हर विद्वानों के अनुसार अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग काल बताए हुए हैं कि Harappa sabhyta का काल ये है, ये है, ये है, इस तरह के। हम देखते हैं कौन कौन से विभिन्न विद्वानों द्वारा जो सिंधु सभ्यता काल निर्धारण किया गया है। इनका निर्धारण पहले फेयर सर्विस द्वारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में हम बात करेंगे। 2000 से 1500 बीसी माना है फेयर सर्विस ने। डीपी अग्रवाल ने 2300 से लेकर 1750 बीसी माना है, ठीक है। 2500 से लेकर 2700 बीसी माधव स्वरूप वत्स माने हैं। 2500 लेकर 1500 ईस्वी तक मार्टिमर व्हीलर ने, ये महान विद्वान थे, इनके बारे में बात करेंगे, चर्चित करेंगे। 2800 से लेकर 2500 बीसी तक अर्नेस्ट मैके ने माना है। 3250 से 2750 बीसी जॉन मार्शल ने माना है, ठीक है। इन्हीं के जॉन मार्शल के नेतृत्व में ही दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज किए थे, ठीक है, 1921 ईस्वी में। इसके बाद हड़प्पा के बाद mohanajodado, अन्य बहुत सारे स्थल प्राप्त हुए। हम बात करते हैं कहाँ कहाँ पे इसका विस्तार था इन सब पे। कार्बन डेटिंग जो होती है, कार्बन डेटिंग के अकॉर्डिंग 2350 से 1750 बीसी मानी जाती है, ठीक है। अभी तक इसका ये इन विद्वानों द्वारा अलग अलग डेट डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है छोटे मोटे एग्जामों में कि फेयर सर्विस या आपको मैचिंग वाले क्वेश्चन पूछ लेता है कि डेट दे देता है और उनके इतिहासकार के नाम दे देता है, विद्वान के नाम दे देता है कि आप मिलान करिए कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। और गेटिंग, इसलिए हमने काल को भी यहाँ पे लिख दिया। हम सारे फैक्ट के साथ साथ कॉन्सेप्ट के साथ साथ फैक्ट भी पढ़ेंगे, जिससे ये रहे कि अगर फैक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है तो आपकी गलत ना हो, कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है गलत ना हो। कॉन्सेप्ट आप फैक्ट और कॉन्सेप्ट आपका जो काम करेगा वो मेंस आंसर राइटिंग में भी काम करेगा, ठीक है। और प्रीलिम्स में अगर पूछता है क्वेश्चन फैक्ट और कॉन्सेप्ट से मिलाकर तो फिर भी आपके गलत नहीं होंगे। तो हमारी कोशिश, हमारी टीम की कोशिश ये है कि यदि कैसे भी क्वेश्चन पूछे, बाकी अगर और ज़्यादा डिटेल में आपको पढ़ना है तो हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़िए, आपको एक एक सारी चीज़ें, हर एक चीज़ के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ाएंगे, ठीक है। हमारे ये कोशिश है। इनका विस्तार जो हुआ था 3 देशों में हुआ है, ठीक है। भारत में इंडस सिविलाइजेशन का जो भारत में, पाकिस्तान में और कहाँ पे, अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान में ज़्यादा स्थल तो नहीं प्राप्त हुए, 2-3 स्थल प्राप्त हुए। और पाकिस्तान में जो स्थल प्राप्त हुए सिंध में, बलूचिस्तान में, और पंजाब के आसपास क्षेत्रों में वहाँ पे प्राप्त हुए। और भारत में जो स्थल प्राप्त हो रहे हैं, इसके मैक्सिमम जो स्थल प्राप्त हुए इंडस सिविलाइजेशन के, वो भारत में, जम्मू कश्मीर में, पंजाब में, हरियाणा में, ठीक है, राजस्थान में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, इसके बाद आपके गुजरात में, महाराष्ट्र में, यहाँ पे क्षेत्रों में इसके स्थल प्राप्त हुए हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं इनका विस्तार कहाँ कहाँ तक था। जो उनकी पूर्वी विस्तार थी, उत्तरी विस्तार था मांडा, चिनाब नदी के किनारे मांडा जो पड़ता है जम्मू कश्मीर में आसपास है, ठीक है। और जो पश्चिमी विस्तार है इसका लास्ट का जो स्थल है सुतका गिंडोर नाम का एक स्थल है, ये दास्क नदी के किनारे पड़ता है, पश्चिमी इसका क्षेत्र है, ठीक है। इसका थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन अजीब टाइप का है नाम भी। इसके बाद जो इसका पूर्वी स्थल है इसका विस्तार, ये हिंडन नदी किनारे आलमगीरपुर, ये कहाँ पड़ता है? मेरठ के आसपास यूपी में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट इसका दैमाबाद है जो कि दक्षिणी है, गोदावरी नदी के किनारे स्थित है दैमाबाद, ठीक है, महाराष्ट्र में पड़ता है। इसका पश्चिम से पूर्व तक जो लंबाई है 1600 किलोमीटर है और ये उत्तर से दक्षिण जो लंबाई है 1400 किलोमीटर है। इसका करीब 12 लाख से ज़्यादा इसका क्षेत्रफल है। हालांकि आज तो इसका करीब 20 लाख के आसपास क्षेत्रफल हो गया है, काफ़ी बड़ा है, जो कि मिस्र की इसके समकालीन जो मिस्र की सभ्यता और मेसोपोटामिया की सभ्यता थी उसके कई गुने बड़ा इंडस सिविलाइजेशन की सभ्यता थी, ठीक है। तो बाकी नेक्स्ट हम देखेंगे कि इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, उत्पत्ति में विदेशी मत क्या है और स्वदेशी मत क्या है, कि किस तरह से बोला जाता है कि मेसोपोटामिया की सभ्यता से भारत की सभ्यता जो इंडस सिविलाइजेशन सभ्यता उत्पन्न हुई। फिर हम देखेंगे कि किस तरह से ईरान की जो सभ्यता थी वहाँ पे, या किस तरह से ईरानियों के द्वारा भारत में जो व्यापार होते थे उसके लेन देन से किस तरह के कहा गया इंडस सिविलाइजेशन का उद्भव हुआ, वहाँ से लोग यहाँ आकर बस गए, ये सब देखेंगे। या फिर देसी में देखेंगे जो देसीकरण में या द्रविड़ की उत्पत्ति के कारण से ये इनका माना जाता है। या फिर हम स्वाथी जो एक स्थल है यहाँ पे आपके राजस्थान में, वहाँ से माना जाता है कि सोती संस्कृति से हुई स्टार्ट हुआ है। तो उस सब भी हम इसके बारे में उत्पत्ति के बारे में देखेंगे। उत्पत्ति के साथ साथ जितने भी इम्पोर्टेंट स्थल है, चाहे बनवाली हो या ये बनवाली के साथ साथ आपका चाहे लोथल हो या फिर अन्य mohanajodado हो, या फिर सुतकाडोर हो, सुतकाको हो, या फिर रोपड़ हो, या फिर कालीबंगा हो, या फिर इसके हड़प्पा, कोई भी हो, ठीक है। तो हर इसके जितने भी इम्पोर्टेंट स्थल हैं उनके बारे में हम देखेंगे, उनके कहाँ उस जगह से कितने उपकरण प्राप्त हुए, उनके आवास कैसे थे, वहाँ के रहन सहन कैसे थे, समाज कैसी थी, किस तरह के लोग रहते थे, दुर्गीकृत आवास थे, निचला आवास देखेंगे, उपला आवास, ऊपरी वाले आवास देखेंगे, ऊपरी में दुर्गीकृत था, निचला सिर्फ ऐसे बना हुआ था, आम मानव के रहते थे। तो इन सब के बारे में हम बात करेंगे। क्या उन चारों ओर परकोटे लगे हुए थे कि नहीं, मकान को घेरा हुआ था कि नहीं, इन सब के बारे में देखेंगे। और वहाँ के उद्योग कैसे था, इन सब में अब स्थल के बारे में पूरा डिटेल में हम बात करेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा बनाने के चक्कर में नहीं हूँ कि एक ही वीडियो में 4.5 घंटे 6 घंटे के इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब इंडस सिविलाइजेशन को पढ़ा दूँ। बट ये है कि कोशिश हमारी है कि छोटे छोटे वीडियो में जिससे आपको इंटरेस्ट बना रहे, ठीक है। और आपको समझ में आ रही है ये सारी बातें। यदि आपको और कुछ सुधार चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करिए, क्वेश्चन जरूर पूछा करिए जिससे कि हम आपको क्वेश्चन का जवाब दे सकूं, ठीक है। यदि आपके क्वेश्चन अच्छे खासे हैं तो उस पर हम वीडियो बनाएंगे अपने, या तो फिर हम डायरेक्टली कमेंट में क्वेश्चन के जवाब दे देंगे, बिल्कुल। तो आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी, ठीक है। थोड़े से एग्जाम के डेट अभी नहीं आ रहे हैं तो बट ये है कि आप लगे रहिए, जिससे एग्जाम के डेट आए आप तुरंत काम करिए, इधर उधर की चीज़ों में मत पड़िए, कहीं इधर उधर की चीज़ों में पढ़कर अपने फालतू समय, कीमती समय को नुकसान करिए और आने वाले समय के बाद फिर आप पछतावा हो कि हमने फालतू समय अपना, अगर आप 5 साल में ये संघर्ष कर लेते हैं, 2-3 साल 4 साल अच्छे से कि एक बार सिलेक्शन हो जाता है तो आप 50 साल मजा करेंगे और बेहतर तरीके का आपके पारिवारिक ज़िंदगी के साथ साथ सामाजिक, आर्थिक, हर प्रकार की ज़िंदगी बेहतर होगी, ठीक है। और मैं इसी शब्दों के साथ हम विराम लेना चाहते हैं। धन्यवाद, thank you.